So hello guys, welcome to Car View.
Tata Motors की tata nexon ev सफल इलेक्ट्रिक कारों की लिस्ट में शामिल है। एसयूवी की डिमांड मार्केट में काफ़ी ज़्यादा है और इसी को देखते हुए कंपनी एक और इलेक्ट्रिक कार को जल्द लॉन्च कर सकती है। टाटा के इस नई इलेक्ट्रिक कार का रेंडर भी ऑनलाइन सामने आ चुका है। इसे tata nexon ev का ही हाई रेंज वाला मॉडल बताया जा रहा है। tata nexon ev coupe नाम दिया गया है। कंपनी इलेक्ट्रिक कारों की एक सीरीज पर काम कर रही है, जिसमें Tata Nexon EV coupe latest हो सकता है। टाटा की इस नई इलेक्ट्रिक एसयूवी के बारे में अभी तक जो जानकारी सामने आई है, उसके मुताबिक tata nexon ev coupe इससे पहले आई tata nexon ev से डिज़ाइन और फीचर्स में एक लेवल ऊपर होगी। इसके डिज़ाइन को लेकर ऑनलाइन रेंडर भी सामने आया है, जिसे एस आर के डिज़ाइन ने रिलीज़ किया है। हालांकि कंपनी की ओर से इसकी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। रेंडर को बनाते वक्त tata nexon ev और सीरा ईवी से कॉन्सेप्ट को लिया गया लगता है। सामने आए रेंडर के मुताबिक tata nexon ev coupe का front design day time running LED strip के साथ है, जो काफ़ी स्लीक है और बॉडी के साथ मैच करता है। कार के हेडलैम्प और फॉग लैम्प को डायमंड शेप में डिज़ाइन किया गया है। ये सामने वाले बम्पर के किनारों पर वर्टिकली बनाया गया है। एसयूवी के फ्रंट बम्पर में बीच में हैवी बॉडी क्लैडिंग दी गई है। कार के साइड वाले डिज़ाइन की बात करें तो फ्लश टाइप डोर हैंडल के साथ रिवाइज डोर पैनल इसमें देखा जा सकता है। रूफ लाइन कवर दिखाई देती है और रियर पर जाकर मिलती हुई दिखती है। इसके अलावा रेंडर में व्हील आर्च पर ब्लैक क्लैडिंग नजर आती है और, और high rise waist line rear view mirror और 16 inch diamond cut alloy wheels दिखाई देते हैं। कार का रियर डिज़ाइन इस रेंडर में नहीं दिखाया गया है। फिलहाल इसके बारे में कहा जा रहा है कि कंपनी कार पर काम कर रही है। मौजूदा nexon ev के मुकाबले अधिक एडवांस फीचर के साथ आ सकती है। इसमें ज़्यादा पावरफुल मोटर और 40 के डब्ल्यू एच की बड़ी बैटरी दी जाएगी, जिससे ये कार लंबी दूरी तक तय कर सकेगी। इसकी रेंज 400 किलोमीटर तक हो सकती है। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना बिल्कुल मत भूलें।